हेलो तो गाइस, आज हम लोग सीखने वाले हैं imperative sentences को। तो सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं कि आखिर imperative sentence कहते किनको हैं। तो गाइस, यदि सेंटेंस में इजाज़त मांगने, इजाज़त देने, सलाह देने, आदेश देने जैसी बात हो और सेंटेंस के अंत में ओ या ओ की मात्रा लगी हो तो तुरंत समझ जाइए कि ये imperative sentence है। आइए सेंटेंस देखते हैं। तो सेंटेंस कुछ इस प्रकार से दिए हुए होंगे: घर जाओ, खाना बनाओ, क्रिकेट खेलो, मेरे लिए पानी भरो। आप इन सभी sentences के अंत में देख सकते हो यहाँ पे या तो ओ लगा हुआ है और या तो ओ की मात्रा लगी हुई है। तो इस तरीके के जो sentences होते हैं इनको हम लोग imperative sentence कहते हैं और इनको बनाना तो बहुत ही आसान होता है। सबसे पहले आप पीछे वाले शब्द की इंग्लिश बनाओ, उसके बाद में उसकी बात की। तो देखो यहाँ पे पहले जाओ की इंग्लिश बनाएंगे तो गो। जब भी हम कहीं जाते हैं तो टू लगाते हैं, तो यहाँ पे टू लगा दिया। अब इसके बाद में हाउस की इंग्लिश लगा दो और ये देखो हमारा सेंटेंस जो है बन गया। उसके बाद हम लोग देखते हैं दूसरा सेंटेंस, और दूसरा सेंटेंस जो है खाना बनाओ। तो जैसे कि मैंने बताया कि पहले पीछे वाले शब्द की इंग्लिश, फिर उसके बाद में उसके आगे वाले की। तो यहाँ पे बनाओ, तो बनाओ की इंग्लिश सबसे पहले लिखेंगे कुक, और इसके बाद में फूड, और ये हमारा सेंटेंस बन गया। बहुत ही आसान होते हैं imperative sentence बनाने और सबसे ज़्यादा यूज होने वाले सेंटेंस भी यही होते हैं। अब ये तीसरा सेंटेंस जब हमें बनाना है तो इसमें क्या करेंगे, पीछे वाले सेंटेंस की इंग्लिश सबसे पहले बनाएंगे तो हो जाएगा प्ले, और इसके बाद में क्रिकेट, और ये देखो यहाँ पे सेंटेंस बन चुका है। अब, अब हम लोग चौथे सेंटेंस की बात करते हैं। तो हमारा चौथा सेंटेंस जो है वो है मेरे लिए पानी भरो। तो जैसे कि मैं हर बार बोल रहा हूँ कि पहले सबसे पीछे वाली की इंग्लिश तो भरो, भरो की इंग्लिश होगी फिल। इसके बाद में पानी की इंग्लिश, भाई पीछे से चल रहा है ना, पानी की इंग्लिश, तो हमने ये लिखा यहाँ पे वाटर, फिल वाटर। अब के लिए की इंग्लिश होती है फॉर, और इसके बाद में सबसे लास्ट में पहली वाली इंग्लिश। तो इस video में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताता हूँ, video को लास्ट तक देखना क्योंकि इसमें लास्ट में कुछ स्पेशल बताया हुआ है मैंने। और अब आगे बढ़ते हैं। यदि सेंटेंस में ना या मत शब्द आए तो सेंटेंस की शुरुआत में डोंट या do not लगा देते हैं, बस इतना सा करना होता है। जैसे कि आप यहाँ पे सेंटेंस देख भी सकते हो, पहले वाले सेंटेंस में मैंने जानबूझकर ना या मत कुछ भी नहीं लगाया है, लेकिन दूसरे में और तीसरे में और चौथे में आप देख सकते हैं या तो ना लगा हुआ है या तो मत लगा हुआ है। तो यहाँ पे आप लोग देखिए कि हम लोग, अ, कैसे सेंटेंस को बनाएंगे। तो सबसे पहले तो हम नॉर्मली सेंटेंस को बनाते हैं, जैसे कि यहाँ पे घर जाओ, अभी हमने बताया था आपको कि कैसे सेंटेंस बनाएंगे। तो कैसे बनेगा, गो टू और उसके बाद में हाउस, ये बना दिया। अब मैंने इसी सेंटेंस में लगा दिया ना। अब जब इस सेंटेंस में मैंने ना लगा दिया तो यहाँ पे बस शुरुआत में सिंपली हमें क्या करना होगा, या तो do not लगा देंगे और या तो डोंट लगा देंगे, बस इतना करना है और ये हमारा सेंटेंस देखो बन गया। अब हम लोग नेक्स्ट सेंटेंस को नॉर्मली बना लेते हैं। तो यहाँ पे देखो खाना मत बनाओ तो बनेगा do not cook, और इसके बाद में फूड। ये देखो अगला वाला सेंटेंस क्रिकेट मत खेलो, तो हो जाएगा डोंट या डू नॉट, डोंट, इसके बाद में प्ले, इसके बाद में क्रिकेट। ये देखो एंड नेक्स्ट जो हमारा सेंटेंस है मेरे लिए पानी ना भरो, तो इसको जब बनाएंगे तो हो जाएगा don't fill water for me. और ये देखो सेंटेंस हमारे बन चुके हैं। और अब मैं आप लोगों को बताता हूँ imperative sentence के कुछ स्पेशल थिंग्स या स्पेशल सेंटेंसेस, जैसे कि मैंने आपको शुरुआत में भी बताया था। अभी आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे जैसे कि डेफिनेशन भी लिखी हुई है, यदि सेंटेंस की शुरुआत में या अंत में तुम या कोई नाम लगा हो तो इनकी इंग्लिश अलग लिखते हैं। देखिए किस प्रकार से, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो ये सेंटेंस लिखा हुआ है और इस सेंटेंस में सबसे पहले हम तुम की इंग्लिश लिख देंगे और इसके बाद में क्रिकेट खेलो की इंग्लिश लिख देंगे। ये देखो इसके बाद में जैसे कि यहाँ पे देख सकते हो एक सेंटेंस लिखा हुआ है पवन यहाँ आओ, तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, पवन की इंग्लिश लिख देंगे और इसके बाद में लिख देंगे यहाँ आओ की इंग्लिश, ठीक है ना। इसके बाद में अब अगला सेंटेंस देखते हैं। अगला सेंटेंस जैसे कि आप देख सकते हो शांत बैठो मुस्कान, तो ये मैंने क्या बोला है अभी कि अगर अलग नाम दिए मिल जाए, ठीक है ना, तो क्या करेंगे, तो यहाँ पे देखो सबसे पहले हम लोग शांत बैठो की इंग्लिश बनाएंगे तो सिट साइलेंट और इसके बाद में मुस्कान। ओके नेक्स्ट सेंटेंस अपना है राहुल इंग्लिश की किताब खोलो, तो सबसे पहले क्या करोगे, राहुल की इंग्लिश, इसके बाद में इंग्लिश की किताब खोलो, तो ओपन बुक ऑफ इंग्लिश। अगर आप वीडियो में अभी तक हैं तो मैं पक्का जानता हूं कि आप इंग्लिश बोलना या तो जानते हैं या तो इंग्लिश बोलना सीखना चाहते हैं। तो गाइस एक बात बता रहा हूं मैं, आप लोग इस चीज़ को ट्राई करो, पक्का इंग्लिश बोलना सीख जाओगे। सबसे पहले तो आपको क्या करना है, कुछ अपने मन से imperative sentence को सोचना है और इसके बाद में उनकी इंग्लिश बनानी है बोल बोल करके, मन में नहीं, बोल बोल करके। जैसे कि मैं अभी कुछ सेंटेंस का प्रैक्टिस भी करवाता हूँ, जैसे मैं कर रहा हूँ ऐसे ही आपको करना है। अ, खाना बनाओ, कुक फूड, मुझे खाना दो, गिव मी फूड, कार चलाओ, ड्राइव कार, साइकिल पर बैठो, सिट ऑन साइकिल। इस तरीके के सेंटेंस आप लोगों को बनाने हैं, कम से कम 25 से 30 सेंटेंस। और गाइस मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।